जी दोस्तों, मैं कुमार और आप देख रहे हैं Arunz Creation. Orange skin tone Premiere Pro के अंदर हम कैसे निकालने वाले हैं, बहुत ही ईजी वे है ये, जो कि मैंने एक पिछला tutorial है डाविंची का, उसके अंदर मैंने बताया था। उसी सेम टेक्निक को मैं premiere pro के अंदर यूज़ करना चाहूँगा, जिसे मैं यूज़ करूँगा Channel Mixer. फुटेज का जो है लुमेट्री स्कोप मैं चेक करना चाहूँगा कि जो इसका एक्सपोजर है वो कैसा है। तो सबसे पहले आपको जो है इसके अंदर जो है बेसिक करेक्शन कर लेनी है। बेसिक करेक्शन के अंदर जो है इसका मैं एक्सपोज करूँगा प्रॉपरली, तो इसको मैं एक्सपोज करना चाहूँगा, शेडो, एक्सपोजर, देन फिर हाईलाइट्स को मैं यूज़ करूँगा। और बहुत ही ईजिली हमने बहुत ही अच्छे से इसका एक्सपोजर जो है ऑलमोस्ट हमने अचीव कर लिया है। जो भी मैं यहाँ से स्लाइडर अप्लाई कर रहा हूँ वो जो है लुमेट्री स्कोप को ध्यान में रख के मैं यूज़ कर रहा हूँ। और फिर मैं थोड़ा सा इसमें जो है कर्व टूल्स के अंदर से थोड़ा सा मुझे यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट डालना होगा और, और इसमें थोड़ा सा वाइट ऐड करेंगे। देन अगेन यहाँ पे मैं एक एडजस्टमेंट लेयर लेने वाला हूँ। एडजस्टमेंट लेयर को मैंने इसके ऊपर अप्लाई किया और इसके अंदर मैं एक जो है बहुत ही स्पेशल जो टूल है color correction के अंदर जो आपको मिलेगा Channel Mixer, इसको आपको यहाँ पे अप्लाई करना है और इफेक्ट कंट्रोल में जाइएगा। तो यहाँ पे जो है Channel Mixer के अंदर रेड वर्सेस रेड आपको टारगेट करना है। इसका वैल्यू हम 200 रखेंगे और उसको एडजस्ट करेंगे रेड और BLUE के साथ, उसको काउंटर करेंगे। जैसे हम इसको काउंटर करेंगे आप देखेंगे बहुत ही ईजिली टोन को अचीव कर लिया है, स्पेशली ऑरेंज टोन को। तो इसको मैं एडजस्ट करना चाहूँगा ताकि जो है मुझे अच्छे से जो है इसका इफेक्ट मिल सके। और फिर जो है दोबारा मैंने टारगेट किया BLUE और रेड का कॉम्बिनेशन, इसको मैं थोड़ा सा माइनस में ताकि हल्का सा ब्लूश जो है उसको कम करना चाहूँगा, वार्म लुक ऐड करना चाहूँगा और थोड़ा सा यहाँ से आपको एडजस्ट कर देना है। और ये देखिए, और उसके बाद जो है आपको थोड़ा सा यहाँ से जो है सैचुरेशन कम कर दीजिए। और अगेन यहाँ पे फिर अगेन कर्व टूल में जाइएगा और यहाँ पे जो है सिनेमैटिक टोन को अप्लाई करेंगे। बहुत ही ध्यान से आपको यूज़ करना है और आपका जो ध्यान है लिमिटेड स्कोप के ऊपर जो है प्रॉपरली होना चाहिए ताकि जो है हमें इसका रिज़ल्ट प्रॉपरली दिख सके। और बहुत ही पेशेंस वाला ये जो है काम है। तो ये देखिए बहुत ही ईजिली हमने जो है इस ऑरेंज टोन को अचीव कर लिया है विद द Channel Mixer. तो आप बने रहिए, ऐसे बहुत सारे tutorial आपके पास आने वाले हैं जिनके अंदर हम DaVinci Resolve, Premiere Pro बहुत ही ऐसी ईजी वे में जो है आपको color grading सिखाने वाले हैं। आप हमारा जो है कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जिसके अंदर हम आपको कंप्लीट वन मंथ का ट्रेनिंग देते हैं और जिसके अंदर आपको डाविंची Premiere Pro की color grading जो है बताई जाती है। So thank you friends, keep watching Arunz Creation.